जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो देखिए, सैटरडे और संडे इन दोनों ही मूवीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला था, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। इस सैटरडे संडे वाले वीकेंड में, सेकेंड वीकेंड में जो भी मूवी पास होगी वो मूवी श्योर शॉट तरीके से अच्छी कमाई करेगी। हालांकि एक बड़ा डिफरेंस सिंघम और भूल भुलैया में उसके बजट को लेकर है। कल डिस्क कल मैंने एक वीडियो में आपको बताया भी था कि कई लोग बोल रहे हैं कि यार ढाई सौ करोड़ का बजट है, लेकिन जो बजट निकल कर सामने आया है हम लोग उसी बजट के बारे में बात कर रहे हैं। साढ़े तीन सौ करोड़ का बजट एक मूवी का है सिंघम का, दूसरी भूल भुलैया का डेढ़ सौ करोड़ का बजट है। एंड इन दोनों मूवीज़ में सबसे बड़ा एक पॉइंट भी यही निकल कर आ रहा है। देखिए, दोनों ही मूवीज़ अपनी जगह पर अच्छी हैं और अपनी जगह पर घटिया हैं, तो ऐसे में आप किसी एक मूवी को स्टैंड आउट नहीं बोल सकते कि नहीं यार ये मूवी तो एकदम ही अलग निकल कर आ गई, ऐसा कुछ नहीं हो पाया है। तो ऐसे में सबसे बड़ी एक जो समस्या आप कह लें या दिक्कत आप कह लें या कोई भी बात कह लें, वो बजट को ही लेकर है। दरअसल सिंघम जहां पर अपने बजट के सामने एक तगड़े कलेक्शन करने के लिए स्ट्रगल कर रही है, तो वहीं पर भूल भुलैया का क्योंकि बजट कम है इसलिए वो अपना बजट ऑलरेडी पहले हफ्ते में ही रिकवर कर चुकी है और सबसे बड़ी बात अब वो प्रॉफिट कमाना शुरू कर चुकी है। तो ऐसे में ऑब्वियस ही बात है, आप एक कम बजट वाली मूवी के साथ में तो इस तरीके से कंपीट कर ही नहीं सकते। हालांकि भूल भुलैया देखने के बाद भी कई लोगों का सर काफ़ी दुखा है। गाने मूवी में अननेसेसरी के डाले गए थे, राजपाल यादव और इन लोगों की जो एक्टिंग थी वो काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग थी। जहां पर लगता था कि हाँ चलो अब एक अच्छा खासा सीन आने वाला है डरावना, वहां पर इनकी फालतू की बकैती वाली कॉमेडी ने लोगों का दिमाग ऑलरेडी खराब कर दिया है। लेकिन जब बात बुरे और बहुत बुरे की हो तो इंसान बुरे को ही चुनना बेहतर समझता है। बस कुछ यही चीज़ सिंघम और भूल भुलैया के बीच में भी हो रही है। दरअसल भूल भुलैया की जो कमाई है अब उसने सिंघम को अच्छे खासे तरीके से ओवरटेक करना शुरू कर दिया है पर डे के बेसिस पर। ओवरऑल कलेक्शन के मामले में अभी भी सिंघम ही आगे है, लेकिन जिस तरह से कलेक्शन अब भूल भुलैया का आगे बढ़ रहा है, मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा दिन लगेंगे सिंघम के सिंघम के कलेक्शन को पीछे छूटने में। और सिंघम में तो वैसे भी देखिए रोहित शेट्टी ने हाहाकार मचाया ही है। जैसा सर्कस के बाद में उन्होंने इस बात को समझा था कि भाई बहुत बड़ी गलती हो गई इस मूवी को बनाकर, मुझे लगता है कि सिंघम के बाद में भी उनको यही चीज़ फील करनी चाहिए जिससे कि वो आगे आने वाली अपनी मूवीज़ को लेकर शायद कुछ हद तक चीज़ों को ठीक कर पाएँ। अगर हम लोग एक तरीके से कलेक्शन की बात को समझें तो कलेक्शन में तो भैया सीधे तौर पर दिख रहा है कि यार किस मूवी ने कैसी बाजी मारी। सिंघम की बात करें तो आज इसकी रिलीज़ का दसवां दिन है, संडे। ये बहुत इंपॉर्टेंट दिन है सिंघम की रिलीज़ के लिए, क्योंकि साढ़े तीन सौ करोड़ के बजट में बनकर तैयार हुई मूवी आज 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर सकती है। जी हाँ, 200 करोड़ का आंकड़ा पार करने में इस मूवी को 10 दिन लग रहे हैं। जहां एक तरफ हम लोग देखते हैं कि साउथ की मूवीज आती हैं और जब इतने बड़े बजट की मूवी बनती है, इतने सारे स्टार्स को लेकर मूवी बनती है, तो तीन या चार दिन में हद से हद दो सौ ढाई सौ करोड़ का बिजनेस कर लेती है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो सबसे अहम बात तो यह है कि वीक वन में जहां सिंघम ने 173 करोड़ का कलेक्शन किया था, तो वहीं पर भूल भुलैया ने 158 करोड़ का कलेक्शन किया था, मतलब 15 करोड़ रुपए का मोटा मोटा डिफरेंस था। लेकिन अब वो जो डिफरेंस है ना वो लगातार कम होता जा रहा है।
जहां पर फ्राइडे को इस मूवी ने 8 करोड़ का कलेक्शन किया सिंघम ने, तो वहीं पर फ्राइडे को भूल भुलैया ने 9.25 करोड़ का कलेक्शन किया, सवा करोड़ रुपए का उस दिन ज़्यादा हो गया। कल सैटरडे की बात करें तो साढ़े ग्यारह करोड़ का कलेक्शन किया है सिंघम ने, और भूल भुलैया ने भैया तहलका मचाते हुए 15 करोड़ का कलेक्शन कर मारा। साढ़े तीन करोड़ रुपए का डिफरेंस यहां पर भी आ गया। एक तरीके से देखा जाए जो 15 करोड़ का डिफरेंस पहले हफ्ते में बचा था, वो डिफरेंस में से 5 करोड़ का डिफरेंस तो ऑलरेडी कम हो चुका है। तो ऐसे में देखें तो भूल भुलैया का कलेक्शन जहां अब 183.8 है, ऑलमोस्ट 184 करोड़ का कलेक्शन है, तो वहीं पर सिंघम का कलेक्शन 194 का है। सिर्फ 10 करोड़ का डिफरेंस रह गया है। कोई इसको बहुत बड़ा डिफरेंस हम लोग नहीं मान सकते हैं। और यकीन मानिए सिंघम के लिए एक चिंताजनक बात है। सिंघम की अगर हम ऑक्यूपेंसी की ही बात करें तो ऑक्यूपेंसी के लिहाज से इस मूवी का दिन जो है ना कुछ बहुत बेहतर गया नहीं है। 25-28% की इस मूवी की ऑक्यूपेंसी गई है। एंड ऑब्वियस सी बात है, इस ऑक्यूपेंसी के सामने आपको थोड़ा बहुत तो कम कलेक्शन के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है। हालांकि भूल भुलैया की जो ऑक्यूपेंसी वो भी कोई बहुत बेहतर नहीं गई, लेकिन 30-32% की उसकी ऑक्यूपेंसी ओवरऑल गई है। अब देखिए भूल भुलैया ने 184 करोड़ रुपीस कमा लिए हैं, 150 करोड़ रुपए इस मूवी का बजट बताया जा रहा है। तो ऐसे में 34 करोड़ रुपीस ये मूवी ऑलरेडी ऊपर कमा चुकी है, 34 करोड़ रुपीस है ना, वो उसके श्योर शॉट प्रॉफिट में जा रहा है। ओटीटी पर भी ये मूवी जाएगी तो 80 करोड़ से कम में इसकी डील नहीं होनी है। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये मूवी जब तक थिएटर से उतरेगी तब तक उम्मीद है कि ये मूवी कम से कम 200 करोड़ का प्रॉफिट अपने अंदर कर चुकी होगी ओटीटी को मिलाकर। ओटीटी पे जो बिकेगा ये उसको मिलाकर ये 200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट अंदर कर चुकी होगी। वहीं अगर हम लोग सिंघम की बात करें, सिंघम अभी 194 पे है, 350 करोड़ के बजट की बात माने तो अभी भी 150 करोड़ रुपए इसको और कमाने हैं अपने बजट को ही बॉक्स ऑफिस पर रिकवर करने के लिए, जो कि अभी की कंडीशन में फिलहाल होता हुआ दिख नहीं रहा है, टू बी फ्रैंक अगर हम लोग बात करें। ओटीटी की बात कर लें तो ये मूवी मान के चली चली इतने बड़े बड़े स्टार हैं तो चली 100 करोड़ में बिक गई होगी, लेकिन उसके बावजूद भी इस मूवी को एक बड़ी हिट होना चाहिए था, क्योंकि स्टार्स की बात करो आप, ajay devgan, करीना कपूर, दीपिकापदुकोण, Tigershroff, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, और किसी का भी अगर मैं नाम भूल रहा हूं तो आप बताइएगा, वरना ये 6 लोग तो इस मूवी में बिल्कुल जमे ही हुए हैं। और उसके बाद भी अगर ये मूवी अपने कलेक्शन को रिकवर करने में इतना स्ट्रगल कर रही है तो वाकई में सवाल उठता है, वाकई में ये बात व्यापक हो जाती है पूछना कि आखिर मेकर्स चाह क्या रहे थे इस मूवी से, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो बड़ी गफलत हुई है और उस गफलत को हमें समझना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। और अगर हम उसको नहीं समझते हैं, नहीं मानते हैं, नहीं एग्री करते हैं, तो यकीन मानिए ये दिक्कत आने वाली मूवीज़ में भी रोहित शेट्टी को होगी। अब जैसे कि एक रिपोर्ट और सामने आई, उसमें बताया जा रहा है कि भाई चुलबुल पांडे वर्सेस सिंघम होने वाला है। अब चुलबुल पांडे को अगर ये लोग सिंघम यूनिवर्स में घुसाते हैं तो जाहिर सी बात है सलमान खान को इस चीज़ के लिए एग्री करना पड़ेगा कि भैया दबंग को अब हम लोग सिंघम के साथ में घुसा रहे हैं। और देखिए ये अमूमन तब होता है जब आपको पता है कि भाई आपकी मूवीज़ आने वाले समय में उतना चल नहीं पाएंगी। अगर हम लोग टाइगर की ही बात करें, जो आखिरी मूवी टाइगर आई थी, उसमें शाहरुख खान के कैमियो होने के बावजूद भी उस मूवी को लोगों ने उतना ज़्यादा खासा रिस्पॉन्स नहीं दिया था। चली थी मूवी, लेकिन वो एक कहते हैं ना कि एक हाइप बन गई, लोग बिल्कुल चीर फाड़ करके मूवी देख रहे हैं, वो चीज़ नहीं हो पाई थी। और इसीलिए कहीं ना कहीं अब शायद ऐसा लग रहा है कि बॉलीवुड वाली चीज़ समझ रहे हैं कि भैया कोलैबोरेशन में ही अब बात बन सकती है, क्योंकि कहानी के ऊपर तो ये लोग काम कर नहीं पाएंगे, क्योंकि इनके पास जो एक्टर्स हैं वो एक्टर्स खुद ही अपने आप को डायरेक्टर, राइटर सब कुछ समझते हैं भाई, इवन सिंगर भी बन जाते हैं कई सारे केसेस में। तो तो ऑब्वियस सी बात है इन लोगों को बहुत सारा काम सिर्फ और सिर्फ कोलैबोरेशन पे करना है, ना इनको कहानी से कोई मतलब है, ना एक्टिंग से कोई मतलब है। कहानी के ऊपर अगर बात करेंगे तो भाई साउथ की बात करनी पड़ेगी, क्योंकि ये लोग तो सिर्फ कॉपी करते हैं, ओरिजिनल कहानी तो ये लोग ला नहीं पाते। साउथ की बनी बनाई ये लोग मूवी देखते हैं, उसको फ्रेम टू फ्रेम कॉपी कर देते हैं। खैर ajay devgan का उसमें हाथ काफ़ी अच्छा है, दृश्यम को उन्होंने जिस तरीके से कॉपी कॉपी किया है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आया है। लेकिन एक बात हम लोगों को यहाँ पर माननी पड़ेगी कि जिस तरीके से मूवीज़ आई हैं निकल कर सामने, उस कंडीशन में आपको कहीं ना कहीं एक्नॉलेजमेंट देना पड़ेगा साउथ को कि यार एक ऐसे दौर में जहाँ पर कि बॉलीवुड कहानी को लेकर स्ट्रगल कर रहा है, वो लोग वहाँ पे एक के बाद एक इस तरह की कहानियाँ लेकर आ रहे हैं। और सिर्फ थिएटर में नहीं, सिर्फ थिएटर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर ओटीटी की बात कर रहा हूँ, स्पेशली ओटीटी की। वरना थिएटर में तो वो लोग भी लगभग लगभग एक सी मूवी रिलीज करते हैं। मतलब आप थलपति विजय की मूवी ही जाकर देख लीजिए, हर मूवी में लगभग लगभग एक सी ही कहानी, स्टोरी लाइन रहती है, बस ऊपर के खाके वो बदल देते हैं। तो देखते हैं किस तरीके से अब चीज़ें रन आउट होती हैं, किस तरीके से चीज़ें निकलती हैं बाहर। फिलहाल तो सिंघम के लिए थोड़ी सी परेशानी दिखाई दे रही है कि वो बजट के साथ क्या जस्टिफाई जस्टिफिकेशन कर पाती है। और भूल भुलैया ने अपनी कमाई अपने बजट के ऊपर कर ली, तो ऑब्वियस सी बात है अब वो सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट का ही गेम खेलने वाली है। आने वाले दिनों में और समझ में आएगा कि भाई किस तरीके से आखिर ये मूवीज़ अपना लाइफ टाइम कलेक्शन अचीव करती हैं। आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि सिंघम का लाइफ टाइम कलेक्शन कितना जा सकता है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।